और इधर झीरम घाटी हमला मामले को लेकर जिला अदालत में बुधवार को सुनवाई हुई, जिसमें न्यायालय ने सुरक्षा के लिहाज से नक्सलियों को कोर्ट में न लाने, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई कराने के निर्देश दिए हैं। 25 मई 2013 को कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा पर झीरम घाटी में नक्सलियों ने हमला किया, जिसमें कांग्रेस के कई दिग्गज नेता शहीद हुए थे। इस मामले में 11 नक्सलियों को गिरफ्तार किया गया है। मामले की सुनवाई के लिए बिलासपुर के जिला अदालत को विशेष न्यायालय बनाया गया है। नक्सलियों के अधिवक्ता ने मामले की सुनवाई जगदलपुर में करने की मांग रखी थी, जिसका एनआईए ने विरोध किया है। मामले की सुनवाई के दौरान नक्सलियों को जेल से कोर्ट तक लाने में सुरक्षा को ध्यान रखते हुए विशेष सुरक्षा की मांग के लिए निर्देश दिए गए हैं। कोर्ट ने एनआईए को अगली सुनवाई में दस्तावेज पेश करने के लिए कहा है। मामले की अगली सुनवाई 30 जुलाई को होगी।